आज दिल्ली में प्रदान मंत्री, आप सुनते हैं ना उने, किसानों की बात नहीं करते, नव जवानों की बात नहीं करते, आपने सुना पिछले आठ दस महिनों में, पहले तो कहते थे दो क्रोर नव जवानों को रोजगार मिलेगा, पहले तो कहते थे पंदरा लाग रुप किता दिहान मोड़ते हैं आज किसकी बात करते हैं प्रदान मंतरी आज मोदी जी बात करते हैं पाकिस्तान की हम सब बात करते हैं पाकिस्तान के बारे में हमें कोई शक नहीं कि हम पूरा मुकाबला पाकिस्तान से कर सकते हैं आज यह राष्टवाद की बात करने लग दाएंग कि कोई है Moudiji कोई है आपकी पार्टी में जो स्वतंतर संगराम सेनानी रहा हुए बुज़ूर्ग बैटे हैं यह बुज़ूर्ग बैटे यह गवाह हैं है ना कोई इनके पार्टी में रहा है जो स्वतंतर संग्राम सेनानी होए और ये हमें राष्ट्रवाद का पाठ पढ़ाना चाहते हैं क्या ये कलाकारी है मैं तो यह कहता हूं कि आपको सच्चाई पहचान नहीं है ये जो चित रहे आप सच्चाई पहचान ये ना जवानों माता और बेनों आपसे तो मैं प्रार्तना करता हूं सच्चाई पहचानी है सच्चाई पहचानी है कि किस तरह आपका ध्यान मोड़ा जाता है उन बातों से उन मुद्दों से उन चुनोतियों से जिससे हमारा भविश्य जुड़ा है ये आपको सच्चाई पहच प्रशानी है कॉंग्रेस को साथ देने के लिए तो मैं कहूंगा ही पर साथ में मैं कहूंगा सचाई का साथ देजिएगा सचाई का साथ देजिए अपना भविश्य सुरक्षित रखिए यही मेरी आप से प्रार्तना है चाले साल चाले साल आगर ने बारतिय जन्ता पार्टी को वोट दिये सही बात है चाले साल इसलिए साथ साल में चाले साल बाजपा को वोट दिये और इत्ता ही कहना चाहता हूं चाले साल आपने अजमा लिया एक दफ़ा मुझे भी मौका देजिए मुझे मौका देजिए मैं मैं आपको वचन देता हूं कि हम आगर मालवा का एक नया इतियास बनाएंगे कि विकास का एक नया इतियास बनाएंगे मैं नौजवानों को कहना चाहता हूं माता और भेनों को कहना चाहता हूं ये मौका आप देजिए आप भी 40 साल का इतियास देख लेजिए हमारे 14 महीनों 14 महीनों का नीती और नियत देख लेजिए इस सच्चाई को पहचान लेजिए और मुझे पूरा विश्वास है अगर अगर आपने सच्चाई पहचान ली तो फिर से हमारे आगर का कॉंग्रेस का जंडा मध्यप्रदेश की विदान सभा में लिराएगा और एक नए इतियास की शुरुवात होगी आप सबका बहुत बह दन्यवाद माननी मुख मंतरी महोदे अब हम उस क्रम की ओर उपड़ेंगे हम किसानों को यहां से सम्मानित करवाएंगे और निश्चित रूप से धर्ती मा के सीने से अन उगा कर सारी स्ट्रस्टी को जो पालता है इसे अनदाता किसान का सम्मान कर हम गोरान भीत हो रहे है मैं जिनके नाम पकारूंगा उन्हें जै किसान फसल रिंड माफी योजना के प्रवाण पत्रों का वित्रन हम कारी करम के मुख के अथिति महोदे और अन्य विसिष्ट अथितियों के करकमलों से हम लोग कराएंगे निश्चित रूप से ये किसान और नोजवान के लिए ब प्रदेश सरकार की ओर से कर्ज माफी हुई है ये भगुबाई इंदर सिंग चिपिया करपया सीगरता से मंच पर उनको ले कर आएंगे हमारे बैंकों के प्रतिनी दिगंड और मंच की राइट हैंड साइड से वो वहाँ पर चड़ेंगे और लेट हैंड साइड से किसान ब प्रदान किया जा रहा है कारिक्रम के मुख्य अतिति महोदे कर्शिय मंत्री महोदे उर्जा मंत्री महोदे जलसन साधन मंत्री प्रभारी मंत्री महोदे इन समस्त अतितियों के करकमलों से भग्गु बाई इंदर सिंग चिपिया इसके बागु बाए इंदर सिंग चीपिया, इसके बाद धर्मराज कालू सिंग बडागाउं जिनका की दोलाग रुपे का फसल रेंड माफी का माफ हुआ है, जिनका प्रमान पत्रों का वितरन कारिक्रम के अधीति महदे के करकमलों से धन्ना लाल विसराम सिंगवद करपया थोड़ा सा पीशे हो जाएंगे मंच पर जो अन्य अथितियों के साथ खड़ेवे हैं हमारे मंच पर आमंत्र जिने का कि इन किसान बंदुओं को निकलने में सुविधा रहेगे किरपया थोड़ा सा पीशे हो जाएंगे धन्नालाल विशराम सिंगावद एक लाग संत्यानवे हजार रुपया और दुले सिंग बापु सिंग भाचा खेड़ा एक लाग संत्यानवे हजार चार सो नब्बे रुपया ये समीती प्रवंदकों के माध्यम से इन किसान बंदुओं को यहाँ पर आज आमंत्रित किया गय और इसके बाद मेगवाल समाच के प्रतिनीदी मंडल को में आमंतित करऊंगा इन प्रमांट पत्रों के वित्रण के बाद सरदार सिंग भेरु सिंग नापा खेडा एक लाग चानवे हजार महरवान सिंग भगवान सिंग रामा खेडी महरवान सिंग भगवान सिंग रामा खेडी एक लाग चानवे हजार यह तरती चरण के जै किसान फसल रिंड माफी योजना के प्रमान पत्रों का वित्रन एक लाग 99,411 रुपे की इनकी रिंड माफी के प्रमान पत्रों का वित्रन किया जा रहा है पीरुलाल गंगाराम बोर खेडी एक लाग 88,000 जस्वन सिंग भमर सिंग मतुरा खेडी राम सिंग भागिरत जी पालडा पताप सिंग करंड सिंग जी लाला और रगवीर सिंग सज्जन सिंग जी बीजना खेडी राम दयाल मन्ना जी सामरी लाल सिंग राम सिंग हड़ाई राम सिंग हड़ाई हीरालाल मांगिलाल जी नर्वल हीरालाल मांगिलाल जी नर्वल एक लाग 54,904 रुपया बने सिंग राम सिंग सालरी एक लाक उन्पचास हजार रुपया। और मैं आमंतित कर रहा हूँ रेखा भाई दिलिप सिंग मंच पर उन्हें ये बराई की हैं एक लाग बीस हजार रुपे का इनका रिंड माफी पत्रक मिला हुआ है और पवन भवानी संकर सुसनेर एक लाग तीन हजार नंदलाल भेरुलाल सुसनेर एक लाग तीन हजार एक सो मैं इन बीस किसानों को मैं सुप्तामनाय देता हूँ जिलाप्रसासन की और से जिनका की फसल रिन माफी का तर्ती चरण के कर्ज माफी प्रमाण पत्र मिला है और इनकी रासी खातों में जाने का क्रम चालू हो चुका है पूरू से ही प्रमाण पत्रों का वित्रना आज किया जा रहा है इनकी रासी खाते में जा चुकी है और ऐसे पीरुलाल जाद में सुषनेर कृपया ये तयार रहेंगे इमाननी मुक्य मंत्री महोदय को धन्यवाद ग्यापित करने के लिए अभी नंदन पत्र भेट करने के लिए मेगवाल समाच इन बीसो करसक बंदुओं को मद्द प्रदेश सरकार की घोशना के अनुरू तिर्ती चर में से प्रमान पत्रों का वित्रण होगा ये प्राप कर चुकगए तो किसान बंदूं से मेरा अनुरूद रहेगा क्रपया कुछ समय हम और चाहेंगे आपसे कुछ प्रतिनिधियों के माध्यम से ये ग्यापन का क्रम क्रपया सभी किरसक बंदू सभी क्रसक बंदु जिने प्रमान पत्र प्राप्त हो चुका है क्रपया मंच को रिक्ट कर दें और कारी करम के मुख्य अतिती महोदे मैं सभी के प्रतियाभार व्यक्त करने के लिए जिला पंचायत के मुख्य कारपालन दिकारी श्रीमति अंजली जोसेप हमारे अठीतियों